जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डालेंगे नजर Samsung Galaxy Tab S7 पे। अब ये जो टैबलेट है दोस्तों, मैं पिछले 24 घंटे से यूज़ कर रहा हूँ और इस वीडियो में हम करेंगे इसका फर्स्ट इंप्रेशन की भाई इसके स्पेसिफिकेशंस क्या है, किस तरीके से इसमें इंप्रूवमेंट है, अगर कुछ नहीं है तो क्या नहीं है, मतलब एक ओवरव्यू है, ठीक है। तो आइए दोस्तों पता लगाते हैं इसके बारे में, शुरू करते हैं हम टेक की बात Guiding Tech यानी GT Hindi के साथ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट करते हैं डिजाइन से एंड हमारे पास जो इस पर कलर आया है वो है मिस्टिक ब्रोंज। एंड लिटरली इस पर्टिकुलर डिवाइस को जैसी बॉक्स से निकाला, प्रीमियमनेस बहुत ज़्यादा, मतलब एकदम फूट फूट के बाहर निकल रही थी। एंड इसके जो दोस्तों एजेस हैं उसमें जिस तरीके की फिनिशिंग मिली है वो मुझे बहुत बढ़िया लगी। यूनिबॉडी मेटल डिज़ाइन है। हाँ, इस बार जो वेट है और जो ओवरऑल थिकनेस है वो थोड़ी सी बढ़ा दी गई है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों आपको ऐसा कुछ भी नहीं है। मतलब अगर आप इसे Samsung Galaxy Tab S6 के सामने अगर डायरेक्टली देखें तब दोस्तों यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि थोड़ी जो प्रीमियमनेस है, ऑफकोर्स जो टैब S6 में थी वो तो मिलती है, लेकिन उससे थोड़ी सी ज़्यादा दोस्तों यहाँ पे आपको प्रीमियम क्वालिटी मिल जाएगी। चारों कॉर्नर्स पे दोस्तों आपको AKG के क्वाड स्पीकर्स मिल जाते हैं, टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट है, एंटीना लाइंस दोस्तों यहाँ पे आपको एकदम बढ़िया से डिस्टेंसिव मिल जाते हैं। एंड ओवरऑल अगर मैं इस पर्टिकुलर डिज़ाइन के बारे में बताऊं तो यहाँ पे आपको बैक पैनल पे एक S-Pen का जो मैग्नेट है वो भी मिल जाता है, जिसमें आपका S-Pen जो होता है वो रहता है एंड उसी के साथ साथ दोस्तों वो चार्ज भी होता रहेगा। अब एक बात है, इस पर्टिकुलर डिवाइस को अगर आप बिना इसके कीबोर्ड या केस के साथ यूज़ करते हैं ना तो ये थोड़ा सा इनकम्प्लीट लगता है। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में दोस्तों मैं इसके जो बैक केस है और जिसके साथ जो कीबोर्ड आता है वो आप अलग से खरीदते हैं ऑफकोर्स, साथ में दोस्तों बंडल प्राइसिंग इसकी ऑफकोर्स डिस्काउंट भी मिलता है। मैं सारे के सारे ऑफर्स के बारे में इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा। एंड इस पर्टिकुलर फर्स्ट इंप्रेशन में दोस्तों हम इस कीबोर्ड के बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों हमने टैब S6 में जब उसके साथ जो बैक केस आया था तो कुछ कमेंट किया था उसके बैक पैनल के मैग्नेट के साथ, और अब दोस्तों डालते हैं उस पर नज़र।
अब दोस्तों यहाँ पे कवर की भी बात करते हैं, बिकॉज ये आपको एक कवर मिलता है जो आपको कीबोर्ड के साथ मिलेगा। बट हाँ, इसका जो मैग्नेट है वो मुझे थोड़ा सा, अगर थोड़ा सा और स्ट्रांग रहता तो बहुत बढ़िया बात होती, या फिर कोई एक एडहेसिव होता, I am not sure, शायद एडहेसिव भी इतना अच्छी टेक्नोलॉजी नहीं होती। बट हाँ, जो वो स्टिक करके रखा है वो गिर जाता है कभी-कभी, और टैबलेट क्या है ना कि बहुत इजीली निकल सकता है और यहाँ पे थोड़ा बहुत डर लगा रहता है। तो वो दोस्तों बस मुझे एक फ्लॉ लगा, उसके अलावा इसका डिज़ाइन अमेजिंग है।
तो जैसा कि मैंने ऑलरेडी उसमें बताया था कि कोई एक मैकेनिज्म होता जिससे कि फुल ऑन बैक पैनल पे अगर मैग्नेट होता तो वो दोस्तों अब यहाँ पे आपको टैब S7 में मिल जाता है। एंड लिटरली जो वो स्लिप हो रहा था और वो जो एयर गैप बन जाता था बीच में, वो दोस्तों अब आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ जो कीबोर्ड है उसमें भी आपको थोड़ा सा डिप्रेशन देखने को मिल जाएगा। जो कीज़ है, टच पैड का जो साइज़ है वो थोड़ा और बड़ा हुआ है। अब ये जो टच पैड है दोस्तों जेस्चर सपोर्ट करता है। एंड इसके बारे में दोस्तों हम फुल ऑन रिव्यू में और बात करेंगे कि किस तरीके से ऐप्स वगैरह में आएगा। एंड अगर आप ऊपर की कीज़ देखें तो आपको आपको एंड्रॉइड स्पेसिफिक कीज़ भी देखने को मिल जाएंगे। तो overall design wise I think it's a complete uplift अगर आप इसके बैक पैनल को देखते हैं, कीबोर्ड को देखते हैं एंड अगर ओवरऑल इसकी मेटेलिक फिनिश को भी देखते हैं। अब दोस्तों डालते हैं स्क्रीन पे नज़र। तो स्क्रीन यहाँ पे 10.5 इंचेस से 11 इंचेस हुई है। एंड uh, जब मैंने इस पर्टिकुलर डिवाइस के स्पेसिफिकेशंस देखे थे तब मैं थोड़ा सा थोड़ा सा डिसअपॉइंट हुआ था स्क्रीन के बारे में सुनकर के। ऑफकोर्स 120 हर्ट्ज का यहाँ पे आपको रिफ्रेश रेट मिलता है, लेकिन वो जो सुपर एमोलेड स्क्रीन है वो अब सिर्फ टैब S7 प्लस में मिलती है। यहाँ पे दोस्तों टैब S7 में आपको सेम रेजोल्यूशन में, जो इनका पहले रेजोल्यूशन था, सेम रेजोल्यूशन में आपको 11 इंच की स्क्रीन मिलती है जो कि L T P S T F T है। एंड uh, मुझे ऐसा लगा था कि यार क्या ये डाउनग्रेड है। ऑफ कोर्स अगर आप ऐसे सोचे स्पेसिफिकेशंस के वाइज तो मुझे भी लग रहा है दोस्तों काश सुपर एमोलेड होता, लेकिन साइड बाय साइड जब मैंने थोड़ा सा कंपेयर किया इसको पुराने टैबलेट से तो कलर्स जो थे वो बहुत बढ़िया दिख रहे थे एंड बहुत अच्छी ट्यूनिंग की गई है। ओनली जब आप ब्लैक लेवल्स देखते हैं तब यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा कम जो कमी है वो पता चलती है, बिकॉज जो सुपर एमोलेड के जो ब्लैक लेवल्स होते हैं वो एकदम पिच ब्लैक होता है, राइट, लेकिन वो जो डार्क लेवल्स है वो यहाँ पे नहीं मिलता है। लेकिन contrast ratio and overall brightness यहाँ पे एकदम सेम रखी गई है। एंड आई थिंक ज़्यादा मतलब मुझे स्पेसिफिकेशंस पढ़ने के बाद ये जो फ़र्क है वो पता चले थे। अब इसके बारे में दोस्तों रिव्यू वगैरह में और बात करेंगे एंड देखेंगे कि क्या ये डिस्प्ले सच में बढ़िया है या नहीं है, या फिर अगर डाउनग्रेड है तो कितना है। अब इस पर्टिकुलर डिवाइस में दोस्तों चूंकि आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले नहीं मिलता तो वो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी नहीं मिलता है एंड वो जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो आपको मिलता है पावर बटन में। एंड यहाँ पे मैंने पहले भी बोल रखा था कि जो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है वो डेस्क में इतना कोई फ़र्क पड़ता नहीं है बिकॉज टच नहीं करते हो, फेस अनलॉक से ही ज़्यादातर होता है। एंड यहाँ पे भी दोस्तों मुझे वो ठीक ही लगता है फेस अनलॉक। तो बिकॉज सुपर एमोलेड नहीं था तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर होता भी नहीं। अब दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं कैमरा के बारे में। तो आपको वही 13+5 का रियर कैमरा सेटअप मिलता है एंड फ्रंट फेसिंग कैमरा जो है वो 8 मेगापिक्सल का। अब दोस्तों पुराने Samsung Galaxy Tab S6 में फ्रंट कैमरा में कुछ प्रॉब्लम थी एंड उसके बारे में दोस्तों मैंने हाईलाइट भी किया था, तो पहले उस पर नजर डालते हैं।
अब दोस्तों जो फ्रंट फेसिंग कैमरा है वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए यूज़ होता है and that is a good thing. But यहाँ पे दोस्तों मुझे लगा कि ये जो फ्रंट फेसिंग कैमरा है ना, वो अगर पोर्ट्रेट मोड में दिया रहता तो बहुत बढ़िया बात होती, because most of the time मैं इसे एज ए लैपटॉप रेडी, जो two in one convertible type है, वैसे यूज़ करता हूँ, और ऐसे में वो जो कैमरा है वो लेफ्ट हैंड साइड में रहता है, तो एक पर्टिकुलर एंगल में इतना अच्छा नहीं लगता वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में। तो अगर वो कैमरा थोड़ा सामने होता, थोड़ा ऊपर होता, या फिर उसका एंगल कुछ ऐसा होता तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बात होती।
तो यहाँ पे दोस्तों वो जो कमी है वो सैमसंग ने फिक्स कर दी है एंड अब लैंडस्केप मोड में जो कैमरा प्लेसमेंट है वो मुझे बढ़िया लगता है। एंड अगर आप वीडियो कॉल ले रहे हैं डेस्क मोड में तो आई डोंट थिंक सो इसमें प्रॉब्लम आएगी। वैसे रिव्यू में दोस्तों इसके बारे में हम और बात करेंगे। तो कैमरा वाइज ऑफ कोर्स मैं इसका कैमरा रिव्यू तो करूंगा नहीं एंड uh, इसका मैं ज़्यादातर यही बताऊंगा कि आप रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा से किस तरीके की फ़ोटोज़ ले सकते हैं एंड अगर आप वीडियो कॉल्स ले रहे हैं तो कैसा रहेगा। अब दोस्तों बात करते हैं हम S-Pen के बारे में। तो S-Pen अगर आप बिना केस या कवर के यूज़ करते हैं तो अब यहाँ पे दोस्तों ऐसा लगेगा कि बहुत मतलब मैग्नेट चलो इस बार और स्ट्रॉन्ग दिया है, लेकिन कहीं ना कहीं डर रहता है मन में कि कहीं वो S-Pen गिर ना जाए। तो वो अगर कवर रहता है तो उसके लिए एक अलग से लीफ है and you can be assured कि आपको जो S-Pen है वो कहीं गिरेगा नहीं। लेटेंसी दोस्तों यहाँ पे सिर्फ 9 मिली सेकेंड की की गई है एंड जैसा कि अपग्रेड हमने नोट 20 अल्ट्रा में देख रखा है तो वो भी दोस्तों आपको यहाँ पे मिलता है। बहुत ही सही है इसकी लेटेंसी। अगर आप स्केचिंग करते हैं, अगर आप पेपर टाइप, अगर आपको फीलिंग चाहिए लिखते समय तो वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। एयर जेस्चर्स दोस्तों यहाँ पे बहुत ही बढ़िया है and I think S Pen इस बार एक कंप्लीट अपग्रेड है पुराने जो वर्जन है उसके हिसाब से। अब दोस्तों अगर इंटरनल्स की बात करें, स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन 865 प्लस मिल जाता है। सिम कार्ड का दोस्तों यहाँ पे आपको स्लॉट मिलता है। इसके ऑफकोर्स डिफरेंट वेरिएंट्स हमारे वाले में सिम कार्ड लगता है, मेमोरी कार्ड भी लग जाता है एंड इसमें दोस्तों आपको छः जी बी की रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिल जाएगी। वैसे बेंचमार्क्स वगैरह कैसा क्या चलेगा वो दोस्तों हम अपने फुल ऑन रिव्यू में इसके बारे में और बात करेंगे। तो दोस्तों ओएस की बात करें तो यहाँ पे आपको सैमसंग वन यूआई मिलता है, इसी के साथ साथ आपको एंड्रॉयड 10 मिल जाएगा। एंड I guess ये पर्टिकुलर सेक्शन मैं फुल ऑन रिव्यू के लिए बोलूँगा because I think full review में मैं इसके डेस्क के बारे में बात करूँगा, किस तरीके के एंड्रॉयड ऑप्टिमाइजेशन है, इसमें कैसे ऐप्स चल सकते हैं, किस तरीके की एडिटिंग पॉसिबल है। तो फुल ऑन रिव्यू दोस्तों हमारा इसके कंप्लीट एक्सपीरियंस के बारे में होगा, उसमें मैं डिस्प्ले, डिज़ाइन, कैमरा के बारे में शायद इतना बात ना करूँ। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ बैटरी के बारे में। तो बैटरी दोस्तों यहाँ पे आपको 8000 एम एच की मिलती है एंड उसी के साथ आपको जो बॉक्स में है वो 15 वाट का चार्जर मिलता है, ना कि 45 वाट्स का। 45 वाट्स की चार्जिंग सपोर्ट है, लेकिन वो जो चार्जर है वो आपको बॉक्स में नहीं मिलता है। एंड इसके बारे में दोस्तों मैं रिव्यू में थोड़ा सा कुछ बोलूँगा, वो आप ज़रूर सुनिएगा। वैसे बैटरी लाइफ वगैरह कितना क्या चलता है अभी तक हमें पता नहीं है, बिकॉज मुझे खुद को 24 घंटे हुए हैं इसको यूज़ करते हुए। एंड इसका दोस्तों जो फुल ऑन रिव्यू है वो GT Hindi में या फिर Guiding Tech इंग्लिश में हमारे इंग्लिश चैनल में भी आएगा। एंड उसके बारे में अगर आपको कोई क्वेश्चंस हैं इस पर्टिकुलर डिवाइस के बारे में तो आप हमसे पूछ सकते हैं। वैसे मेरा वर्डिक्ट दोस्तों यहाँ पे अभी मैं दे नहीं सकता हूँ, लेकिन जो फर्स्ट इंप्रेशन है, जो 24 घंटे हैं, उसमें मुझे एक चीज़ तो लगा है कि इस पर्टिकुलर डिवाइस का अगर आप Samsung Galaxy Tab S6 के सामने मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस देखते हैं तो जो ऑडियो क्वालिटी है उसमें बेस थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, लेकिन जो लाउडनेस है वो टैब S6 की ज़्यादा है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले में ऑफकोर्स मिस करूँगा, मतलब जितना भी समझ लो कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में रहेगा कि यार टैब S6 में सुपर एमोलेड था एंड टैब S7 में नहीं है, तो वो मुझसे कोई नहीं ले सकता है बिकॉज वो एक बैक ऑफ द माइंड रह जाता है। लेकिन उसके अलावा अगर मैं ओवरऑल डिज़ाइन देखूं, बढ़िया है, डिस्प्ले साइज बढ़िया है। जो इंप्रूवमेंट्स मैंने बोले थे हमारे पिछले वीडियो में टैब S6 की, वो मुझे दोस्तों यहाँ पे सैमसंग की तरफ से मिली, तो उसके लिए really a commendable job team Samsung. And यहाँ पे uh, एक और बात मैं बोलना चाहूँगा जो मैंने चार्जर के बारे में बोला था कि इस पर्टिकुलर डिवाइस में अगर 45 वॉट का चार्जर सपोर्ट है तो वो देना चाहिए था, चाहे आप एक हज़ार रुपये ज़्यादा ले लो, बिकॉज अगर आ, कोई टैबलेट खरीद रहा है, कीबोर्ड खरीद रहा है, तो वो एक हज़ार रुपये आई डोंट थिंक सो इतना मैटर करता। लेकिन अगर वो अलग से 45 वॉट का चार्जर खरीदेगा तब उसको और पैसे देने पड़ेंगे और वो जो 15 वॉट का चार्जर है वो किसी काम का नहीं होगा। So cutting cost on a charger really doesn't make sense. तो ये दोस्तों एक फीडबैक है सैमसंग के तरफ, सैमसंग के लिए, एंड आई थिंक उनको इस पर्टिकुलर चीज़ पे काम करना चाहिए अगली बार से। तो दोस्तों ये था Samsung Galaxy Tab S6 का फर्स्ट इंप्रेशन। वीडियो पसंद आया तो एक थम्स अप जरूर दीजिएगा, हमारे चैनल GT Hindi को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो बस आज के वीडियो के लिए इतना, अपने अगले वीडियो में आप सभी से मिलने की आशा रखते हुए गुड बाय।